सुप्रभात विद्यार्थियों, मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं शैक्षणिक वर्ष 2021 और 2022 के लिए सीबीएसई 12वीं परीक्षा पैटर्न। सीबीएसई 12वीं परीक्षा पैटर्न 2022 कोविड 19 महामारी की अप्रत्याशित प्रकृति के कारण सीबीएसई एक नई सीबीएसई मूल्यांकन योजना लेकर आया है और इसे लागू किया है। सीबीएसई शैक्षणिक सत्र 2021 एंड 22 को दो शर्तों में विभाजित किया गया है। टर्म एक का असेसमेंट सीबीएसई सिलेबस के 50 प्रतिशत पर आधारित होगा और टर्म दो का असेसमेंट बाकी 50 प्रतिशत सिलेबस पर आधारित होगा। सीबीएसई कक्षा 12 के प्रत्येक छात्र को नए परिवर्तनों के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। सीबीएसई परीक्षा में अच्छा स्कोर करने के लिए छात्रों को हर परीक्षा आंतरिक टर्म एक और दो में अच्छा प्रदर्शन करने की आवश्यकता होती है। यहाँ नवीनतम सीबीएसई परिपत्र से पूर्ण विवरण दिया गया है। बोर्ड द्वारा टर्म एक और टर्म दो के लिए नया तर्कसंगत सीबीएसई कक्षा 12 पाठ्यक्रम 2021 एंड 2022 ऑनलाइन प्रकाशित किया गया है। सीबीएसई कक्षा 12 की टर्म एक परीक्षा 50 प्रतिशत सीबीएसई कक्षा 12 पाठ्यक्रम पर आधारित होगी। सीबीएसई कक्षा 12 की टर्म दो परीक्षा शेष 50 प्रतिशत सीबीएसई कक्षा 12 पाठ्यक्रम पर आधारित होगी। यहाँ पूरी जानकारी दी गई है। सीबीएसई कक्षा 12 परीक्षा अनुसूची 2021-2022 टर्म एक और टर्म दो। सीबीएसई 12वीं टर्म एक परीक्षा 2021 एंड 22 नवंबर दिसंबर 2021 में आयोजित की जाएगी, जबकि टर्म दो परीक्षा मार्च या अप्रैल में आयोजित की जाएगी। टर्म एक परीक्षा छात्रों के संबंधित स्कूलों में आयोजित की जाएगी। सीबीएसई द्वारा नामित परीक्षा केंद्रों पर टर्म दो की परीक्षा आयोजित की जाएगी। कोविड 19 के कारण स्थिति के आधार पर बदलाव किए जाएंगे। सीबीएसई कक्षा 12 परीक्षा पैटर्न 2021-2022 टर्म एक और टर्म दो। सीबीएसई कक्षा 12 नमूना पत्र 2021-2022 टर्म एक और दो के लिए सीबीएसई प्रश्न बैंक और अन्य संसाधनों के साथ बोर्ड द्वारा प्रदान किया गया है। परीक्षा से पहले बोर्ड द्वारा संसाधन उपलब्ध कराए जाएंगे। आंतरिक मूल्यांकन वर्ष के दौर में एक और दो की अवधि के बावजूद विषय के अंत या इकाई परीक्षण, खोज गतिविधियों, व्यवहारिक परीक्षा, परियोजनाएं शामिल होंगी। सीबीएसई कक्षा 12 टर्म एक परीक्षा 2021 और 2022 सभी विषयों की परीक्षा ऑफलाइन मोड में आयोजित की जाएगी। एमसीक्यू आधारित प्रश्न पत्र सीबीएसई द्वारा तैयार पेपर में बहुविकल्पीय प्रश्न एमसीक्यू होंगे, जिसमें केस आधारित एमसीक्यूएस और एमसीक्यूएस अभिकथन तर्क प्रकार पर होंगे। परीक्षण की अवधि 90 मिनट। उत्तर ओएमआर शीट पर अंकित करने होंगे। छात्रों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए 20 मिनट का अतिरिक्त समय मिलेगा। सीबीएसई कक्षा 12 टर्म 2 परीक्षा 2021 2022।
सब्जेक्टिव पेपर पेपर दो घंटे की अवधि का होगा और इसमें विभिन्न प्रारूपों के प्रश्न होंगे। केस आधारित, स्थिति आधारित, ओपन एंडेड, लघु उत्तर, दीर्घ उत्तर प्रकार। परीक्षण की अवधि दो घंटे। यदि स्थिति अच्छी नहीं है तो सामान्य वर्णनात्मक परीक्षा के बजाय 90 मिनट की एमसीक्यू आधारित परीक्षा टर्म दो के अंत में भी आयोजित की जाएगी। सीबीएसई परीक्षा पैटर्न को जानने से छात्र सीबीएसई बारहवीं की परीक्षा 2022 की तैयारी बेहतर तरीके से कर सकते हैं और उन्हें परीक्षा के महत्वपूर्ण पहलुओं से अवगत करा सकते हैं। सीबीएसई कक्षा 12 परीक्षा पैटर्न 2021-22 को विज्ञान, वाणिज्य और कला नामक तीन मुख्य धाराओं में विभाजित किया गया है। सीबीएसई बारहवीं 2022 के कुछ विषय सभी स्ट्रीम के छात्रों के लिए समान हैं। इस साल बोर्ड सीबीएसई बारहवीं की बोर्ड परीक्षा दो टर्म में आयोजित करेगा। टर्म एक परीक्षाओं में केवल एमसीक्यू होंगे, जबकि टर्म दो के लिए प्रश्न पत्र में निम्नलिखित प्रकार के प्रश्न होंगे। अति लघु उत्तरीय प्रश्न, प्रत्येक एक अंक, लघु उत्तरीय प्रकार के प्रश्न, प्रत्येक दो अंक, लघु उत्तरीय प्रश्न दो, प्रत्येक तीन अंक, मूल्य आधारित प्रश्न चार अंक और दीर्घ उत्तरीय प्रकार के प्रश्न प्रत्येक पांच अंक। अर्हता प्राप्त करने के लिए एक छात्र को न्यूनतम 33% उत्तीर्ण अंक प्राप्त करने की आवश्यकता होती है। छात्रों को पूरा सीबीएसई बारहवीं का सिलेबस और परीक्षा पैटर्न पता होना चाहिए परीक्षा के लिए अच्छी तैयारी करने के लिए। विभिन्न स्थितियों में सीबीएसई मूल्यांकन योजना। यदि कोविड 19 महामारी की स्थिति में सुधार होता है और छात्र परीक्षा देने के लिए सीबीएसई स्कूलों या केंद्रों में आ सकते हैं। बोर्ड स्कूलों केंद्रों पर टर्म और टर्म दो परीक्षा आयोजित करेगा और थ्योरी अंक दोनों परीक्षाओं के बीच समान रूप से वितरित किए जाएंगे। कोविड 19 महामारी के मामले में नवंबर दिसंबर 2021 के दौरान सीबीएसई स्कूलों को पूरी तरह से बंद कर दिया जाता है, लेकिन टर्म दो परीक्षा स्कूलों या केंद्रों पर आयोजित की जाती है। टर्म वन एमसीक्यू आधारित परीक्षा छात्रों द्वारा घर से ऑनलाइन ऑफलाइन की जाएगी। इस मामले में अंतिम स्कोर के लिए इस परीक्षा का वेटेज कम हो जाएगा और अंतिम परिणाम की घोषणा के लिए टर्म दो परीक्षा का वेटेज बढ़ाया जाएगा। मामले में कोविड 19 महामारी मार्च अप्रैल 2022 के दौरान स्कूलों को पूरी तरह से बंद कर देती है, लेकिन टर्म परीक्षा सीबीएसई स्कूलों या केंद्रों पर आयोजित की जाती है। सीबीएसई परिणाम टर्म एमसीक्यू आधारित परीक्षा और आंतरिक मूल्यांकन पर छात्रों के प्रदर्शन पर आधारित होगा। छात्रों के वर्ष के अंत परिणाम प्रदान करने के लिए बोर्ड द्वारा आयोजित टर्म परीक्षा के अंकों का वेटेज बढ़ाया जाएगा। मामले में कोविड 19 महामारी बलों को स्कूलों और बोर्ड द्वारा आयोजित टर्म और दो परीक्षाओं को पूरी तरह से बंद कर दिया जाता है। छात्रों द्वारा सत्र 2021-22 में घर से लिया जाता है। सीबीएसई परिणाम की गणना कक्षा 10 में छात्र द्वारा घर से ली गई टर्म और टर्म दो परीक्षाओं के आंतरिक मूल्यांकन, परियोजना कार्य, प्रैक्टिकल और थ्योरी अंकों के आधार पर की जाएगी, जो कि मॉडरेशन या अन्य उपायों की वैधता और विश्वसनीयता सुनिश्चित करने के लिए है। मूल्यांकन। उपरोक्त सभी परिदृश्य में आंतरिक मूल्यांकन और गृह आधारित परीक्षाओं की अखंडता सुनिश्चित करने के लिए छात्रों के अंकों का डेटा विश्लेषण शुरू किया जाएगा।
छात्रों के लाभ के लिए मैंने विवरण में महत्वपूर्ण पुस्तकें और मार्गदर्शिकाएं सूचीबद्ध की हैं जो परीक्षा के नए पैटर्न के लिए उपयोगी होंगी। मैं छात्रों से अनुरोध करूंगा कि वे आपकी एक प्रति अपने पास रखें और अच्छी तरह से परीक्षा की तैयारी करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें।